नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, मैं हूं सचिन मंसारे और दोस्तों हम मध्य प्रदेश राज्य लोक सेवा आयोग यानी कि एमपीपीएससी प्री के क्वेश्चन आंसर को देख रहे हैं, लगा रहे हैं। तो आज देखते हैं दोस्तों मध्य प्रदेश में जलवायु से संबंधित जो पूर्व परीक्षा में पूछे गए प्रश्न हैं उनके बारे में कि कौन कौन से जलवायु से संबंधित क्वेश्चन बन सकते हैं। तो दोस्तों ये ऑडियो छोटा रहेगा, आप बने रहे मेरे साथ ऑडियो में अंत तक। तो पहला क्वेश्चन है दोस्तों कि मध्य प्रदेश में वार्षिक औसत वर्षा क्या है। आपके सामने ऑप्शंस दे रखे होंगे कि 100 से 125 सेंटीमीटर, 50 सेंटीमीटर से कम, 50 से 75 सेंटीमीटर, 1002 मिलीमीटर। तो दोस्तों ये पूछा गया है 2010 में पीएससी प्री एग्जाम्स में। तो मध्य प्रदेश में जो वार्षिक औसत वर्षा है दोस्तों 100 से 125 सेंटीमीटर होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राज्य में ऋतु वेधशाला किस स्थान पर स्थित है। तो दोस्तों ऋतु वेधशाला राज्य में यानी कि मध्य प्रदेश में इंदौर में स्थित है। ये भी पीएससी 2010 में पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मध्य प्रदेश के किस भाग में अधिक वर्षा होती है। तो पूर्वी भाग में सबसे ज्यादा वर्षा होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मध्य प्रदेश में न्यूनतम वर्षा कहाँ होती है। तो दोस्तों भिंड के जो गोहद है वहां पर न्यूनतम वर्षा होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मध्य प्रदेश में सबसे ज्यादा वर्षा किससे होती है। तो मध्य प्रदेश में सबसे ज्यादा दोस्तों दक्षिण पश्चिम मानसून से होती है। आपके सामने ऑप्शंस अलग अलग रहेंगे, दक्षिण मानसून, दक्षिण पूर्वी मानसून, उपयुक्त सभी, दक्षिण पश्चिम मानसून। तो दोस्तों दक्षिण पश्चिम मानसून से क्या होता है, या बोल सकते हैं कि साउथ वेस्ट मानसून जो है उसके माध्यम से हमारे मध्य प्रदेश में ज्यादा वर्षा होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मध्य प्रदेश में कितने प्रकार की ऋतुएं पाई जाती है। तो मध्य प्रदेश में दोस्तों तीन प्रकार की ऋतुएं पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मध्य प्रदेश में सर्वाधिक तापमान कहाँ अंकित किया गया। तो मध्य प्रदेश में सबसे ज्यादा तापमान गंज बसोदा में नापा गया था। जबकि देखा जाए गंज बसोदा दोस्तों कहाँ पड़ेगा, तो विदिशा में पड़ेगा। और एक बात और एक कही गई है कि सर्वाधिक तापमान दोस्तों खजुराहो में 2020 में रिकॉर्ड किया गया है उनपचास डिग्री के समथिंग में। नेक्स्ट क्वेश्चन है मध्य प्रदेश में कितने प्रमुख मौसम होते हैं। तो मध्य प्रदेश में तीन मौसम होते हैं दोस्तों। एमपीएसआई 27 अक्टूबर की जो एग्जाम थी उसमें पूछा गया है। नेक्स्ट एग्जाम नेक्स्ट क्वेश्चन है कि तापक्रम के आधार पर मध्य प्रदेश का अधिकांश भाग किस तापीय वर्ग में आता है। तो दोस्तों अति तापीय वर्ग में आता है। Next question, A R Subrahmanyam और टी श्री मन्ना रामा मन्ना रयण ने तापमान व वर्षा के वितरण के आधार पर मध्य प्रदेश की जलवायु को कितने भागों में बांटा गया है। तो तीन भागों में बांटा गया है, ए आर सुब्रमण्यम और टी श्रमण मन्ना मन्नारायण श्री उनका नाम है ए आर सुब्रमण्यम और एक व्यक्ति दूसरा है जिनका नाम है टी श्री मन्ना रायण मन्नारायण, ये नाम है इनका। तो तीन भागों में जलवायु को बांटा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन से महीने में से मध्य प्रदेश में सर्दियां शुरू हो जाती है? तो नवंबर से शुरू हो जाती है दोस्तों, जेल प्रहरी 2017 में पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मध्य प्रदेश के निम्नलिखित क्षेत्रों में कौन से क्षेत्र में मानसून के दौरान सबसे कम वर्षा होती है? तो दोस्तों उत्तर पश्चिम क्षेत्र में क्या होती है कि कम वर्षा होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से किस जिले में गांव को climate climate smart village project में सम्मिलित किया गया है? तो दोस्तों सतना को क्लाइमेट स्मार्ट विलेज प्रोजेक्ट में सम्मिलित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मध्य प्रदेश को कितने कृषि जलवायु क्षेत्रों में बांटा गया है? तो दोस्तों ग्यारह क्षेत्रों में बांटा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मध्य प्रदेश की जलवायु किस प्रकार की है? तो मानसून, मानसूनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मध्य प्रदेश की जलवायु कैसी है? तो मानसूनी जलवायु है दोस्तों, ये भी जेल प्रहरी एमपीपीएससी प्री 2016 में पूछा गया है, लैब टेक्नीशियन 2015 में पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मध्य प्रदेश की उत्खात भूमि यानी कि बेडलैंड परिणाम है तो अवनालिका अपरदन का। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मध्य प्रदेश में कितने प्रकार की ऋतुएं पाई जाती है? तीन प्रकार की पाई जाती है। मध्य प्रदेश में सबसे ज्यादा वर्षा किससे होती है? तो दक्षिण पश्चिम से होती है। मध्य प्रदेश के किस भाग में वार्षिक तापांतर अधिक होता है? दोस्तों उत्तरी क्षेत्र में वार्षिक तापांतर अधिक रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मध्य प्रदेश में ग्रीष्म ऋतु में औसत तापमान बढ़ता है तो दक्षिण से उत्तर की ओर ज्यादा तापमान बढ़ता है। MPPSC Pre Exam 2020 में क्वेश्चन आया है। उम्मीद करता हूं दोस्तों ये छोटा ऑडियो लेक्चर है और आपको जरूर पसंद आया होगा। मिलते हैं नए लेक्चर के साथ, जब तक के लिए जय हिंद।